आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा, लोकतांत्रिक और पारदर्शी समाज नवाचार के लिए सबसे उपयुक्त। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने जनवरी से देश में कोरोना वैक्सीनेशन शुरू होने की उम्मीद जताई। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बीस हजार पथ विक्रेताओं को दस दस हजार रूपये के ब्याज मुक्त ऋण का वितरण किया। प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मोतीलाल वोरा का निधन, प्रधानमंत्री सहित सभी नेताओं ने किया शोक व्यक्त। और दो दिन बाद ठंड से मिलेगी राहत, भोपाल सहित कई जिलों में तेज धूप खिलने से पारा चढ़ा। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि खुले दिमाग के लोकतांत्रिक और पारदर्शी समाज नवाचार के लिए सबसे उपयुक्त है। आज छठे भारत जापान संवाद सम्मेलन को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि वैश्विक विकास पर चर्चा सिर्फ कुछ देशों के बीच नहीं हो सकती है। उन्होंने जोर दिया कि इस चर्चा का एजेंडा व्यापक होना चाहिए और विकास की रूपरेखा मानव केंद्रित दृष्टिकोण पर आधारित होनी चाहिए। प्रधानमंत्री ने कहा कि दशक और उससे आगे का समय उन समाजों का होगा जो सीखने और नवाचार पर एक साथ ध्यान देंगे। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा है कि अगले महीने किसी भी सप्ताह में हम इस स्थिति में आ जाएंगे कि देशवासियों को कोविड टीके की पहली खुराक दी जा सके। एक समाचार एजेंसी से बात करते हुए स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि विशेषज्ञों के परामर्श के बाद सरकार ने कोविड टीके को लगाने के लिए तीस करोड़ लोगों की प्राथमिकता तय की है। इनमें स्वास्थ्यकर्मी और पुलिस सेना तथा स्वच्छताकर्मी जैसे अग्रिम पंक्ति के कार्यकर्ता शामिल हैं। ये टीका पचास साल से अधिक आयु के लोगों को या पचास वर्ष से कम आयु के उन लोगों को दिया जाएगा जो कुछ अन्य बीमारियों से ग्रस्त हैं। प्रदेश में कोरोना संक्रमण में कमी आई है। यहां प्रतिदिन नए मरीजों की तुलना में ज्यादा संख्या में कोविड नाइन्टीन मरीज स्वस्थ होकर घर लौट रहे हैं। राज्य में अब तक करीब दो लाख सत्रह हजार मरीज कोरोना को हरा चुके हैं। सबसे ज्यादा प्रभावित इंदौर में कल तीन सौ छियासी मरीज कोरोना से संक्रमित हो गए। वहीं चार सौ बावन लोगों को स्वस्थ होने के बाद विभिन्न अस्पतालों से छुट्टी दे दी गई। देवास से हमारे संवाददाता ने बताया कि जिले में कोविड नाइन्टीन रिकवरी दर पंचानबे दशमलव छियासठ प्रतिशत हो गई है। शहडोल जिले में बीते चौबीस घंटों में कोरोना के आठ नए मामले सामने आए हैं। नीमच जिले में कोरोना संक्रमण से स्वस्थ होने वाले व्यक्तियों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। आज जिले में चार कोरोना पॉजिटिव व्यक्तियों को स्वस्थ होने पर डिस्चार्ज किया गया है। अब तक दो हजार पांच सौ अस्सी कोरोना संक्रमित मरीज पूरी तरह स्वस्थ होकर अपने घर लौट चुके हैं। बैतूल में कोविड नाइन्टीन के दो और आगरमालवा में भी नए मरीज मिले हैं। छतरपुर में कोरोना जागरूकता अभियान के तहत लोक संपर्क ब्यूरो के जागरूकता रथ को सांसद डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया।
भिंड की समाजसेवी दीप्ति भदौरिया ने प्रधानमंत्री के कोरोना के खिलाफ जन आंदोलन को अपना समर्थन दिया है। उन्होंने कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए मास्क लगाने, सैनिटाइजेशन करने और सामाजिक दूरी का पालन करने की अपील की है।
कोरोना के लिए मेरा सभी भिंड जिले के जिले वासियों का एक जिले वासियों के लिए एक ही संदेश है कि वो लोग मास्क प्रॉपर लगाएं अपने फेस पर और घर से जब भी निकलें मास्क लगाकर निकलें, सैनिटाइजर को जेब में रखें और दो गज की दूरी जरूर बनाकर रखें, जिससे हम और हम खुद को खुद के साथ साथ अपने परिवार को भी कोरोना से बचा सकते हैं। जब तक कोई दवाई नहीं आ जाती है हमारे देश में तब तक हमें किसी भी प्रकार की कोई भी ढलाई नहीं ढिलाई नहीं करनी चाहिए अपनी सुरक्षा सुरक्षा को लेके। इसलिए अपने घर से जब भी निकले मास्क लगाकर ही निकले।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज प्रदेश के लगभग बीस हजार पथ विक्रेताओं को मुख्यमंत्री ग्रामीण पथ विक्रेता योजना के अंतर्गत दस दस हजार रूपये के ब्याज मुक्त ऋण का वितरण किया। भोपाल के मिंटो हॉल में आयोजित कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने कुछ हितग्राहियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संवाद भी किया। अपने संबोधन में श्री चौहान ने कहा कि कोरोना महामारी के दौरान सरकार की कोशिश है कि गरीब की थाली खाली न रहे। उन्होंने बताया कि अब तक योजना का लाभ लेने के लिए आठ लाख लोगों ने पंजीयन कराया है। उन्होंने बताया कि सरकार स्ट्रीट वेंडर के लिए परिचय पत्र जारी करेगी, जिससे पथ विक्रेताओं को कोई परेशान न करे।
हमने सोचा कि गांव में भी जो मेरे बहन भाई रहते हैं उनके लिए भी हम ऐसी योजना बनाएं कि कम से कम दस हजार रुपया उनको तत्काल मिल जाए। और नहीं तो आप जानते हैं, मैं भी जानता हूं, अगर किसी प्राइवेट आदमी से सूदखोर से पैसा लेना हो तो कितने ऊंची ब्याज की दरों पर देता है, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, एक जगह तो बचाए तीस परसेंट, सौ रुपया लो तो तीस वापस दो, एक सौ तीस वापस दो। अब कमाए कि तुम्हारा ब्याज चुकाए, जितना कमाए ब्याज में ही चला जाए। और इसलिए सोचा कि गारंटी के लिए भी कुछ नहीं है हमारे पास, बैंक में ना गारंटी। हमने तय किया गारंटी सरकार लेगी और ब्याज भी सरकार भरेगी। हमारी मेरी गरीब बहनें गरीब भाई दस हजार लेंगे तो साल भर में दस हजार ही वापस करें, और ये बहुत बड़ी राहत थी।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मोतीलाल वोरा का आज नईदिल्ली के एक निजी अस्पताल में निधन हो गया। वे तिरानवे वर्ष के थे। श्री वोरा को मध्यप्रदेश विधानसभा के लिए छह बार चुना गया और वे दो बार राज्य के मुख्यमंत्री रहे। वे चार बार राज्यसभा सदस्य रहे और एक बार लोकसभा के लिए भी चुने गए। वे उत्तर प्रदेश के राज्यपाल और केंद्र सरकार में स्वास्थ्य और नागरिक उड्डयन मंत्री भी रहे। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने श्री वोरा के निधन पर दुख जताते हुए कहा कि वोरा जी कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं में एक थे। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा कि मोतीलाल वोरा एक सच्चे कांग्रेसी थे और पार्टी उन्हें हमेशा याद रखेगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर रामेश्वर शर्मा, पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ सहित पक्ष और विपक्ष के कई नेताओं ने श्री वोरा के निधन पर शोक जताया है। श्री वोरा का कल छत्तीसगढ़ के दुर्ग में अंतिम संस्कार किया जाएगा।
उमरिया जिले में नए कृषि कानून के तहत मानपुर एसडीएम सिद्धार्थ पटेल ने पहली कार्रवाई की है। उन्होंने व्यापारियों द्वारा किसानों को भुगतान में अनियमितता करने पर पचहत्तर हजार रूपये का जुर्माना और तीन किसानों को पच्चीस हजार सात सौ रूपये की बकाया राशि के भुगतान के आदेश दिए हैं। अब खबर मौसम की। राज्य के कई जिलों में शीतलहर चल रही है। रीवा, उमरिया, जबलपुर जिलों में खासतौर पर शीतलहर का असर बना हुआ है। वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक पीके साहा ने बताया कि वर्तमान में जम्मू कश्मीर और लद्दाख पर एक पश्चिमी विक्षोभ ऊपरी हवा के चक्रवात के रूप में है। उसके प्रभाव से हवा का रुख उत्तर पूर्वी हो रहा है। इससे ऊंचाई पर बादल आने का सिलसिला शुरू हो गया है। इससे दिन के तापमान पर विशेष असर नहीं होगा, लेकिन रात के तापमान में आज से कुछ बढ़ोतरी होने लगेगी। इससे ठंड से मामूली राहत मिलने की उम्मीद है। हालांकि पश्चिमी विक्षोभ के आगे बढ़ने के साथ ही तापमान में फिर गिरावट का दौर शुरू हो जाएगा। उमरिया से हमारे संवाददाता ने बताया कि जिले में तीन दिन से तापमान तीन डिग्री सेल्सियस के आसपास बना होने से यहां का जनजीवन प्रभावित है। पेश है एक रिपोर्ट।
आदिवासी बाहुल उमरिया जिले में इन दिनों शीतलहर के साथ कड़ाके की ठंड पड़ने का दौर जारी है, जिससे यहाँ का न्यूनतम तापमान तीन डिग्री सेल्सियस के आसपास निरंतर बना हुआ है, जिसके फलस्वरूप ग्रामीण क्षेत्रों में धान के पुआलों में बर्फ की सफेद बर्फ चादर पड़ते देखी जा रही है। सड़कें बाजारें सूने हैं। नगर पालिका द्वारा ठंड से बचाव के लिए जगह जगह अलाव की व्यवस्था की गई है। वहीं जिले में स्थित बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में इस कड़ाके की ठंड में भी पर्यटकों की भारी भीड़ है। वे इस समय अभ्यारण्य में वन्य प्राणियों के स्वच्छंद विचरण को करीब से देख रहे हैं। आकाशवाणी समाचार के लिए उमरिया से मैं संतोष गुप्ता।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने ट्वीट संदेश के जरिए मध्यप्रदेश को तेंदुओं के संरक्षण के लिए बधाई दी है। राज्य में सबसे ज्यादा तीन हजार चार सौ इक्कीस तेंदुए हैं। मंदसौर जिले में 25 दिसंबर को सुशासन दिवस पर सभी ग्राम और जनपद पंचायतों में विशेष कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। सांसद रोडमल नागर ने कल आगरमालवा जिले के कानड़ में आयोजित भाजपा के प्रशिक्षण वर्ग को संबोधित करते हुए कहा कि पार्टी का लक्ष्य राष्ट्र का सर्वांगीण विकास करना है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा, लोकतांत्रिक और पारदर्शी समाज नवाचार के लिए सबसे उपयुक्त। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने जनवरी से देश में कोरोना वैक्सीनेशन शुरू होने की उम्मीद जताई। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बीस हजार पथ विक्रेताओं को दस दस हजार रूपये के ब्याज मुक्त ऋण का वितरण किया। प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मोतीलाल वोरा का निधन, प्रधानमंत्री सहित कई नेताओं ने जताया शोक। और दो दिन बाद ठंड से मिलेगी राहत, भोपाल सहित कई जिलों में तेज धूप खिलने से पारा चढ़ा। बुलेटिन के अंत में आप सभी से एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।